नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में पहली बार ओएमआर सीट पर परीक्षा देंगे पाँचवीं से सातवीं के बच्चे। Jharkhand में पहली बार पाँचवीं से सातवीं के बच्चे ओएमआर सीट पर परीक्षा देंगे। वहीं तीसरी और चौथी के बच्चे उत्तर पुस्तिका में ऑब्जेक्टिव सवालों का हल करेंगे। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी पूरी कर ली है। 2019 के बाद पहली बार सातवीं तक के बच्चों का मूल्यांकन होगा। 2020 में कोरोना की वजह से बच्चों के मूल्यांकन का काम नहीं हो सका था। अब तक आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं के लिए ही ओएमआर सीट पर परीक्षा होती है, जबकि पहली से सातवीं का स्कूल स्तर पर ही मूल्यांकन होता था। 31 मार्च को होने वाली मूल्यांकन परीक्षा में तीसरी से पाँचवीं के लिए 40-40 अंक के प्रश्न होंगे, जबकि छठी सातवीं के लिए 50-50 अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। बता दें, यह मूल्यांकन सुबह नौ बजे से बारह बजे तक होगा, जिसके लिए Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने सभी जिलों को निर्देश दे दिया है। Jharkhand में बुधवार से 10 जिलों में हीट वेव। Jharkhand में बुधवार से सूरज से आग बरसने वाली है। इस दौरान भीषण गर्मी के साथ लू ने जीना मुहाल कर देंगे। मौसम विभाग के अधिकारियों ने सोमवार को कहा है कि Jharkhand में कम से कम 10 जिले बुधवार से तीन दिनों तक लू की चपेट में आने की संभावना है। उन्होंने आगाह किया है कि कुछ स्थानों पर अधिकतम तापमान 43 डिग्री सेल्सियस को छू सकता है। लू की चपेट में आने वाले जिले गढ़वा, पलामू, लातेहार, चतरा, बोकारो, धनबाद, सिमडेगा, पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां है। Ranchi के मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक एससी मंडल ने पीटीआई को बताया कि गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश से पश्चिम और उत्तर पश्चिमी हवाओं के अप्रतिबंधित प्रवाह के कारण पूरे Jharkhand में अधिकतम तापमान में वृद्धि होगी, जहां पहले से ही लू की स्थिति बनी हुई है। लटक सकता है Jharkhand पंचायत चुनाव। गिरिडीह के सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल कर Jharkhand में पंचायत चुनाव में पिछड़ा वर्ग को आरक्षण देना सुनिश्चित किए जाने की मांग की है। उनकी ओर से याचिका में Jharkhand सरकार और राज्य निर्वाचन आयोग को प्रतिवादी बनाया गया है। याचिका में कहा गया है कि Jharkhand सरकार पिछड़ा वर्ग को आरक्षण दिए बगैर पंचायत चुनाव चाहती है। ट्रिपल टेस्ट के तहत कमीशन गठन कर पिछड़ा वर्ग का इंटीरियर डाटा इकट्ठा करना है और इसके आधार पर पंचायत चुनाव में पिछड़ा वर्ग को आरक्षण देने का प्रावधान लागू करना है। याचिका में इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट के आदेश का हवाला दिया गया है। कहा गया है कि आदेश के आलोक में राज्य सरकार को पिछड़ा वर्ग को पंचायत चुनाव में आरक्षण देने हेतु ट्रिपल टेस्ट कराने के लिए कमेटी का गठन करना जरूरी है।
Jharkhand के अड़तीस नेताओं पर हत्या का प्रयास। Jharkhand के अड़तीस माननीयों के खिलाफ तिरानवे मामले लंबित हैं। इनमें सांसद, पूर्व सांसद, विधायक, पूर्व विधायक व विधानसभा प्रत्याशी शामिल हैं। इनके खिलाफ सरकारी कार्य में बाधा, एससी एसटी अधिनियम, लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम, पोक्सो, हत्या के प्रयास, मारपीट व धोखाधड़ी से जुड़े मामले दर्ज हैं। इनमें कुछ मामलों में अब तक चार्जशीट दाखिल नहीं हुई है। वहीं अधिकतर मामले ऐसे हैं जो राज्य के विभिन्न न्यायालयों में विचाराधीन हैं। कुछ मामले ट्रायल पर हैं और गवाही चल रही है। बता दें, Jharkhand में किसी अपराध के लिए सजा पाने के बाद अपनी विधायकी गंवाने वाले नेताओं की संख्या अब पाँच हो चुकी है। बंधु तिर्की की विधायकी होगी खत्म, तीन साल की सजा। Jharkhand के पूर्व मंत्री सह मांडर विधायक बंधु तिर्की को आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने के मामले में सीबीआई कोर्ट ने तीन साल की सजा और तीन लाख का जुर्माना लगाया है। जुर्माना नहीं दिए जाने पर छह माह अतिरिक्त सजा काटनी होगी। तीन साल की सजा मिलने के बाद बंधु की विधानसभा से सदस्यता समाप्त हो जाएगी। वह मांडर के विधायक हैं और राज्य के पूर्व शिक्षा और खेल मंत्री भी रह चुके। बता दें, बंधु तिर्की पर आय से छह लाख अट्ठाईस हजार छः सौ अंठानवे रुपये अधिक संपत्ति अर्जित करने का आरोप है। बारहवीं junior women national hockey tournament में Jharkhand ने मणिपुर के चौदह जीरो से हराया। आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में 25 मार्च से 3 अप्रैल तक आयोजित बारहवीं जूनियर राष्ट्रीय महिला हॉकी प्रतियोगिता में Jharkhand ने अपने दूसरे मैच में मणिपुर के चौदह जीरो गोल से हराकर क्वार्टर फाइनल में प्रवेश किया है। सोमवार को खेले गए मैच में Jharkhand की टीम की खिलाड़ी दीपिका सोरेंग ने खेल के नौवें मिनट में पेनल्टी कॉर्नर से पहला गोल किया। Jharkhand ने लगातार तेरह फील्ड गोल कर मैच को चौदह जीरो से जीत दर्ज कर मैच अपने नाम कर लिया है। Jharkhand की शिक्षा में नई क्रांति, एक साथ सोलह डिग्री कॉलेज बनकर तैयार। राज्य में सात मॉडल कॉलेजों, चार महिला कॉलेजों तथा पाँच डिग्री कॉलेजों में नए शैक्षणिक सत्र 2022-23 से पढ़ाई शुरू होगी। इन सभी नए कॉलेजों के भवन बनकर पूरी तरह तैयार हो गए हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बनकर तैयार कॉलेजों में पढ़ाई शुरू करने के निर्देश दिए हैं ताकि इंटरमीडिएट परीक्षा के परिणाम आने के बाद अधिक से अधिक विद्यार्थियों का नामांकन स्नातक में हो चुके। मुख्यमंत्री के निर्देश पर उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग इनमें पढ़ाई शुरू करने की कवायद तेज कर दी है। शीघ्र ही इन कॉलेजों का उद्घाटन हो सकता है। Ranchi के हिनू रास्ता विवाद मामले में Jharkhand हाईकोर्ट ने लगाया एक लाख का हर्जाना। Jharkhand हाईकोर्ट के जस्टिस संजय कुमार द्विवेदी की कोर्ट ने राजधानी Ranchi के हिनू में रास्ता विवाद मामले में दायर क्रिमिनल रिट याचिका पर सुनवाई की। कोर्ट ने राज्य सरकार और Ranchi नगर निगम के जवाब को देखते हुए मामले को निष्पादित कर दिया। साथ ही कोर्ट ने हस्तक्षेप याचिका दायर करने वाली बसंती कच्छप के खिलाफ नाराजगी जताते हुए एक लाख रुपए का हर्जाना लगाने का आदेश दिया।
इसके अलावा हस्तक्षेपकर्ता के अधिवक्ता का कोर्ट के प्रति व्यवहार पर नाराजगी जताते हुए Jharkhand स्टेट बार काउंसिल को रेफर कर दिया है। हड़ताल के कारण गढ़वा के 16 बैंक शाखाओं में लटके ताले। सेंट्रल ट्रेड यूनियन के निजीकरण नीति के विरोध में सोमवार से दो दिवसीय बैंक हड़ताल के कारण गढ़वा जिले के 16 बैंक शाखाओं में ताला लटके रहे। बता दें 16 बैंक के हड़ताल पर रहने के कारण लगभग 10 करोड़ रुपए का कारोबार प्रभावित हुआ है। हड़ताल के पिछले दिन बैंक के लेन देन पर खासा असर नहीं रहा, क्योंकि जिले के 41 बैंक शाखाओं में आम दिनों की तरह काम होते रहे। जिले के अधिकांश बैंक के हड़ताल पर नहीं रहने के कारण इसका व्यापक असर भी नहीं देखा गया। Jharkhand में कोरोना के तीन नए केस मिले हैं, जबकि 12 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या 90 है। भारत में 1270 नए केस मिले हैं, जबकि पंद्रह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या इकतीस हज़ार छः सौ उनचालीस है। गर्मी की छुट्टी में स्कूलों में होगा ओलंपियाड। प्रतियोगिता परीक्षाओं में दिलचस्पी रखने वाले सरकारी स्कूलों के छात्र छात्राओं के लिए अच्छी खबर है। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में आने वाली गर्मी की छुट्टी में ओलंपियाड का आयोजन किया जाएगा। इसमें इन स्कूलों में पढ़ने वाले नौवीं से बारहवीं कक्षा के विद्यार्थी भाग ले सकेंगे। पहले ओलंपियाड की परीक्षा जिला स्तर पर होगी और इसके बाद राज्य स्तरीय प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। राज्य स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा में अव्वल आने वाले छात्र छात्राओं को राज्य सरकार सम्मानित करेगी। इसके लिए Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद ने सभी जिलों को निर्देश दे दिया है। बाबा मंदिर में गंगवाली पूजा की हुई शुरुआत। बाबा मंदिर परिसर स्थित मां काली मंदिर में माता को शरबत चढ़ाने के साथ रविवार को तीन दिवसीय गंगवाली पूजा की शुरुआत हो गई। परंपरा के अनुसार अब तीन दिनों के लिए शहर बंद गया है। अगले तीन दिनों तक स्थानीय लोग विशेष परिस्थिति को छोड़ देवघर से बाहर नहीं जाएंगे। वहीं सोमवार को टावर चौक स्थित माता शीतला मंदिर में माता की विशेष पूजा कर निमंत्रण दिया जाएगा। इसके बाद मंगलवार को मां काली की तांत्रिक विधि से पूजा अर्चना संजय मिश्र और पुजारी पंचा महाराज करेंगे। पंडा धर्मरक्षिणी सभा की ओर से इसकी तैयारी जोर शोर से चल रही है। सभा के अध्यक्ष प्रोफेसर डॉक्टर सुरेश भारद्वाज के नेतृत्व में सभी लोग जुटे हुए हैं। जमीन के हर प्लॉट का होगा यूनिक आईडी नंबर। अब जमीन के हर प्लॉट को यूनिक आईडी नंबर होगा। भारत सरकार के गाइडलाइन के अनुसार देवघर में भी हर प्लॉट का आलपिन unique land parcel identification number होगा। यह यूनिक आईडी नंबर ऑनलाइन होगा। साथ ही जमीन की हर कानूनी पहलू की जांच होगी। अब हर कोई आलपिन के माध्यम से कहीं भी बैठकर ऑनलाइन अपनी ज़मीन का स्टेटस देख सकता है। हर प्लॉट का अलग अलग यूनिक आईडी नंबर होने से ज़मीन के दस्तावेज में छेड़छाड़ नहीं हो पाएगा।
इससे जमीन से संबंधित फर्जीवाड़े पर रोक लगेगी। बेनामी जमीन जैसी गड़बड़ी बंद हो जाएगी। सरकारी जमीनों के अतिक्रमण या उसकी खरीद बिक्री पर भी रोक लग जाएगी। राम मंदिर निर्माण के लिए घाटशिला में निर्मित तांबा की पहली खेप भेजी गई अयोध्या। घाटशिला की धरती पर निर्मित तांबा का उपयोग अयोध्या में बन रहे भव्य राम मंदिर में होगा। इसके लिए मऊ भंडार आईसीसी कारखाना से रविवार की रात 10 बजे 13.1 टन तांबा की पहली खेप अयोध्या के लिए रवाना हुई। तीन से चार दिन में तांबा अयोध्या पहुंचेगी। दरअसल अयोध्या के राम मंदिर में 27 टन तांबा लगेगा। आईसीसी के कार्यपालक निदेशक समरजीत डे ने कंटेनर में रखे तांबा की पूजा श्री कृष्ण मंदिर के पुजारी से कराई। ईडी ने पूजा के बाद नारियल फोड़ा। कंटेनर के चालक मुकेश गिरी को भाजपा नेता लखन मार्डी, आईसीसी वर्कर्स यूनियन के अध्यक्ष वीरेंद्र नारायण सिंह मौजूद थे। रावण के श्रीलंका से श्री राम की अयोध्या नगरी तक काव्य रथ। श्री राम वन गमन पथ का अनुसरण करते हुए श्रीलंका की अशोक वाटिका से निकला काव्य रथ सोमवार को सिमडेगा के प्रसिद्ध श्री राम रेखा धाम पहुंच गया। धाम में प्रबंधन समिति एवं सनातन समाज द्वारा भव्य तरीके से यात्रा का स्वागत किया गया। यात्रा के साथ आने वाले साधु महात्मा और अतिथियों का धाम में स्वागत किया गया। इस मौके पर प्रवचन एवं परिचर्चा का भी आयोजन किया गया। रामरेखा धाम के बाद काव्य यात्रा रथ सिमडेगा पहुंची। इसी कड़ी में कोचेडेंगा स्थित शिव मंदिर में और टुकुपानी स्थित शिव मंदिर में महाआरती भी की गई। नगर भ्रमण के दौरान श्रद्धालु काव्य रथ यात्रा का दर्शन पूजा भी किया। हजारीबाग में करोड़ों रुपए की सौ ट्रैक्टर लकड़ी जब्त। हजारीबाग में पुलिस ने जंगल उजाड़ कर लकड़ी की अवैध तस्करी करने वाले माफियाओं के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। एसपी अभियान ऋषभ गर्ग और एसडीएम विद्याभूषण के नेतृत्व में छापेमारी कर पुलिस ने विष्णुगढ़ प्रखंड के बंदखारो, बलमका और नागी में छापेमारी कर तीन आरा मिलों से सौ ट्रैक्टर साल की लकड़ी बरामद की है। वहीं करीब एक दर्जन लोगों को हिरासत में भी ले लिया गया है। पकड़े गए ट्रैक्टरों पर साल की लकड़ी के लगभग 1.25 लाख बोटे लदे हैं। अनुमान लगाया जा रहा है कि इतनी लकड़ियों के लिए तीन हजार से अधिक साल के वृक्ष काटे गए होंगे। देर रात सीओ के आवेदन पर तीन अलग अलग प्राथमिकियां दर्ज की गई है। पुलिस ने तीनों आरा मिलों को सील कर लिया है।
Ranchi सिविल कोर्ट के 600 अधिवक्ताओं की छीनेगी कुर्सी। बार एसोसिएशन ने निबंधन कराए बिना प्रैक्टिस कर रहे Ranchi सिविल कोर्ट के अधिवक्ताओं की कुर्सी छीनेगी। एसोसिएशन द्वारा दी जा रही सुविधाएँ भी समाप्त की जाएगी। Ranchi सिविल कोर्ट में वर्तमान में करीब 4000 अधिवक्ता बार एसोसिएशन के सदस्य हैं, जबकि करीब 600 ऐसे अधिवक्ता हैं जो बार एसोसिएशन में निबंधन कराए बिना ही तमाम सुविधाएँ ले रहे हैं। जबकि स्थिति ये है कि बार एसोसिएशन अपने सभी सदस्यों को बैठने की व्यवस्था नहीं करवा पा रहा। बैठने का स्थान जगह नहीं होने के कारण इन्हें भटकना पड़ता है। हड़ताल के बीच एचईसी में काम करने पहुँचे मजदूरों से मारपीट। एचईसी में मजदूर यूनियन के हड़ताल के बीच मारपीट की घटना हुई है। इसमें पाँच मजदूर घायल हो गए। सभी घायलों को पारस अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जिनका इलाज चल रहा है। दरअसल ट्रेड यूनियनों के राष्ट्रव्यापी हड़ताल के बावजूद कुछ कामगार अपना कार्य करने पहुँचे थे, लेकिन कई यूनियन के लोगों ने मजदूरों के साथ मारपीट करने लगे। इस मारपीट में पाँच लोग घायल हो गए, जिसके बाद उन्हें अस्पताल लाया गया। फिलहाल सभी का इलाज चल रहा है। वहीं मौके पर पुलिस भी पहुंचकर जांच में जुटी है। छत्तीसगढ़ में रेल दुर्घटना, मालगाड़ी के सात डिब्बे पटरी से उतरे। छत्तीसगढ़ में एक रेल दुर्घटना हो गई है। मालगाड़ी के इंजन समेत सात डिब्बे पटरी से उतर गए हैं। यह रेल दुर्घटना रायगढ़ जिला के जमगांव रेलवे स्टेशन पर हुई। हादसे में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। इस दुर्घटना की वजह से Jharkhand के हटिया स्टेशन से खुलने वाली ट्रेन हटिया पुणे एक्सप्रेस के समय में बदलाव किया गया। दक्षिण पूर्व रेलवे की ओर से जारी विज्ञप्ति के मुताबिक ट्रेन संख्या बाईस चौरासी छः हटिया पुणे एक्सप्रेस ट्रेन के प्रस्थान समय में परिवर्तन किया गया है। जियाडा के कर्मियों को सेवेंथ रिवाइज पे स्केल का लाभ। Cm Hemant Soren की अध्यक्षता में Jharkhand औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकार के निदेशक मंडल की दसवीं बैठक संपन्न हुई। बैठक में कुल 24 प्रस्तावों पर चर्चा की गई। इस बैठक में राज्य सरकार के पदाधिकारी कर्मियों की तरह जियाडा के सभी चारों प्रक्षेत्रों के पदाधिकारी कर्मचारियों को सप्तम पुनरीक्षित वेतनमान का लाभ मिलेगा। इसे 1 जनवरी 2016 से प्रभाव में माना जाएगा। इस दौरान वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए प्राधिकार के बजट की स्वीकृति भी दी गई है। Ranchi के रानी चिल्ड्रन अस्पताल में चार साल के बच्चे की मौत पर बवाल। Jharkhand की राजधानी Ranchi के रानी चिल्ड्रन अस्पताल में सोमवार की सुबह करीब तीन बजे हजारीबाग के रहने वाले चार वर्षीय सक्षम पांडे के इलाज के दौरान मौत हो गई। मौत से परिजन आक्रोशित हो गए और अस्पताल प्रबंधन पर इलाज में घोर लापरवाही बरतने का आरोप लगाकर हंगामा किया।
परिजनों ने मेडिकल बोर्ड गठित करने की मांग की ताकि इस मामले की निष्पक्ष जांच हो और उन्हें न्याय मिल सके। हंगामा की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और आक्रोशित परिजनों को शांत कराया। उन्हें आश्वस्त कराया कि इस मामले में उनके साथ न्याय होगा, दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इधर अस्पताल के संचालक डॉक्टर राजेश कुमार ने कहा कि मरीज की स्थिति भर्ती होते समय ही गंभीर थी, जिसकी जानकारी परिजनों को दी गई थी। Jharkhand प्रशासनिक सेवा के 18 अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग। Jharkhand सरकार ने राज्य प्रशासनिक सेवा के 18 अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग की है। इस दौरान पदस्थापना की प्रतीक्षा में रहे 13 अधिकारियों को विभिन्न विभागों में जिम्मेदारी सौंपी गई। वहीं अन्य अधिकारियों की भी ट्रांसफर पोस्टिंग हुई है। इस संबंध में कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग ने अधिसूचना जारी कर दी है। हजारीबाग से नक्सली संगठन टीपीसी के तीन नक्सली गिरफ्तार। हजारीबाग जिला पुलिस और सीआरपीएफ 22 बटालियन की संयुक्त छापेमारी में गिद्दी थाना क्षेत्र के खपिया जंगल से नक्सली संगठन टीपीसी के तीन नक्सली को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार नक्सलियों के पास से काफी संख्या में हथियार, पिट्ठू वर्दी समेत अन्य सामग्री बरामद हुआ। गिरफ्तार नक्सलियों में हजारीबाग जिला के खपिया गांव निवासी मुन्नी लाल महतो उर्फ धर्मेंद्र पिता रिचक महतो, चातरा लावालंग कोची गांव निवासी राहुल गंझू उर्फ सोरेन पिता प्रसाद गंझू और हुटरू गांव के महेंद्र गंझू शामिल हैं। जनजातीय भाषाओं में एसटी का पद नहीं होने पर बवाल। Jharkhand लोक सेवा आयोग से राज्य के विश्वविद्यालयों में जनजातीय भाषाओं में सहायक प्राध्यापकों की चल रही नियुक्ति प्रक्रिया में एसटी के पद नहीं होने पर सवाल उठ रहे हैं। कहा जा रहा है कि एसटी के पद नहीं होने तथा अन्य श्रेणी में अधिक पद होने से इन भाषाओं में नियुक्ति के लिए योग्य अभ्यर्थी नहीं मिल सकते, जिससे पद रिक्त रह जा सकते हैं। संथाली भाषा में ऐसा हो चुका है, जबकि अन्य विषय में भी ऐसा हो सकता है। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना शुरू, हर जिले से 400 विद्यार्थियों का चयन। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने राज्य के मेधावी छात्रों को बढ़ावा देने के लिए मेधा छात्रवृत्ति योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत राज्य में हर साल 5000 बच्चों को छात्रवृत्ति दी जाएगी। सरकार की योजना के अनुसार आगामी चार सालों में करीब बीस हजार बच्चों को इस योजना का लाभ मिलेगा। इस मद में सरकार को सालाना 24 करोड़ रुपए खर्च करने होंगे। बता दें, छात्रवृत्ति के तहत हर जिले से चयनित होने वाले विद्यार्थियों की संख्या निर्धारित कर दी गई है। एक जिले से अधिकतम 400 बच्चों का ही चयन होगा। परीक्षा में चयन के लिए कट ऑफ मार्क्स 60 फीसदी निर्धारित किया गया है। वहीं खंड में न्यूनतम 40 फीसदी अंक लाना अनिवार्य होगा। 30 फीसदी सीट छात्राओं के लिए आरक्षित की गई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.